हेलो दोस्तों, स्वागत है आपकी YouTube channel world of investment trade में। आज हम बात करने जा रहे हैं Railtel Railtel corp of India share के बारे में, जो कि आज करीब 20 परसेंट भागा, 20 परसेंट के upper circuit पे रहा। तो आज ये ओपन हुआ 127 रुपीज़ पे और ये upper circuit पे रहा 145 रुपीज़ पे। और आप देख सकते हैं ये इस जो आईपीओ है इसका जो लॉन्च हुआ है वो ओपनिंग जो हुआ है ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी को हुआ है और ये करीब 101 रेट पे हुआ। और इसका जो आईपीओ का जो जिस दिन इसको आईपीओ का अप्लाई करना था उसका जो प्राइस था वो करीब 93 94 रुपीज़ का था और 93 94 से ये 101 पे ओपन हुआ और उस दिन वो गया वो करीब 194 127 रुपीज़ पे। और इसके बाद फिर आज जो है ये करीब गया 145 रुपीज़ में। तो दो दिन में ये काफ़ी तेज़ भागा है। तो और लिस्टिंग भी 93 94 रुपीज़ पे हुआ है। तो 93 94 से सीधा ये समझ लीजिए 145 पे आ गया है। तो जिन्होंने भी इस आईपीओ में अप्लाई किया होगा या फिर ख़रीदा होगा आ, लास्ट दिन ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी को, तो उनको अच्छा खासा गेन हो गया होगा। तो आइए जानते हैं इसका news की क्या news है इसके पीछे, क्यों ये शेयर इतना भाग रहा है। तो इसका देख सकते हैं, Railtel rallies 17% on institutional buying up 52% over issue price. तो क्या दिया हुआ है कि Goldman Sachs India fund and Nippon India mutual fund collectively bought 10.7 million equity shares of RailTel worth rupees 120 crore. तो सबसे मेन जो news है ये दो म्यूचुअल फंड है जिन्होंने, जिनका नाम है गोल्डमैन सैक्स और निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड, ये दोनों ने इसमें काफ़ी हैवी बाइंग की है आ, करीब 120 करोड़ का, जिसके कारण से ये शेयर जो है काफ़ी भागा है। ये इसका मेन news है। आ, आप चाहे तो इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं इस शेयर के बारे में, आ, इसमें दिया हुआ है। आ, इस कंपनी के बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। Railtel is one of the largest neutral telecom infrastructure provider in India. As of January 31st, 2021, the company had exclusive right of way along 67,415 road kilometer connecting seven 7,321 railway station for laying optical fiber cable. Railtel offers based line and VPN facilities and also provide IP1 service. It provides strategic and critical networks, network infrastructure to the central government and certain state government. The company is also implementing partner of Bharat Net project to create optical fiber cable-based broadband infrastructure. The Railtel has strong financial position, debt free है, सबसे मेन जो है डेप्ट Free है कंपनी, और and has been consistent paying dividend since 2008। तो ये डिविडेंड भी देती है, काफ़ी अच्छा है।
There is no listed peers of the company, मतलब इसका कोई क-, अ, अभी तक इसमें, अ, आई या फिर share market में अभी इसका कोई कंपटीशन नहीं है, केवल ये एकमात्र अपने एरिया में एकमात्र कंपनी है ये, तो ये भी अच्छी बात है। अब क्या बोला, the IPO is valued 21.4 times price to earning on financial year 2020। तो ये सब जो है इसके कुछ इंपॉर्टेंट, अ, news थे, मुझे लगा आपको बताना चाहिए तो मैंने आपको शेयर किया ये। और इसके अलावा एक और आर्टिकल है जिसमें मैं आपको बताता हूँ कि और लोगों ने क्या बोला इसके बारे में। आ, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आ, ये लिखा हुआ है, the Zee Business managing editor Anil Singhvi said that his company is that this company is a slow compounder and investor should stay invested for long term. तो जो अनिल सिंघवी जो हैं, जो जी बिजनेस में आते हैं, मैंने एमडी हैं जो, उन्होंने शेयर के बारे में बोला लॉन्ग टर्म के लिए भी ये स्लो कंपाउंडर है, तो इसके बारे में भी उन्होंने बताया। बाकी इसका जो है ये बाकी डिटेल दिया हुआ आईपीओ के बारे में। तो ये दो news थे। और हमें क्या करना चाहिए, अ, जो लोग भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं वो लोग इस शेयर को थोड़ा-थोड़ा करके खरीद सकते हैं, क्योंकि ये भी ये भाग रहा है शेयर और काफ़ी भागा भी है। हो सकता है कुछ दिनों में ये नीचे आए, आप नीचे के लेवल पे इसे ले सकते हैं। ये मेरी राय है या मेरा व्यू है। आप अपना खुद का एनालिसिस करें, खुद का उसके बाद डिसीजन लें, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट करें। और मेरा एक Telegram Channel है जिसमें Free के Intraday Future ऑप्शंस और Swing ट्रेडिंग के कॉल देता हूँ, आप चाहे तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक मैं अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से कर, जा करके ज्वाइन कर सकते हैं। जब भी उसे ज्वाइन करें कुछ दिन देखें, उसके बाद ही कोई डिसीजन लें। वहाँ पर जो भी कॉल दिए जाते हैं वो केवल एजुकेशन purpose के लिए हैं। और यदि आप ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप कमेंट कर सकते हैं, लाइक डिसलाइक कर सकते हैं, और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि आप Railtel शेयर में इन्वेस्ट करते हैं तो आपके लिए शेयर प्रॉफिटेबल, प्रॉफिटेबल रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।